महिलाओं को लेकर ये अपनी राजनीति कर रहे हैं। महिलाएं आपकी राजनीति का शिकार नहीं है। कोई भी ऐसा व्यवहार हमारी महिलाओं के साथ करेगा, कितनी भी कोई प्रॉब्लम्स हो, उनको इस देश में बख्शा नहीं जाएगा। ये सब चीज़ें देख के बहुत दिल को दुख होता है। जिस जिस देश में हम भारत माता के नाम से हर चीज़ शुरुआत करते हैं और उसी देश में अगर इस तरीके से दुर्व्यवहार महिलाओं के साथ होता है तो कहीं ना कहीं हमारे मन को भी वो ठेस पहुंचाने वाला है। मैं सिर्फ इतनी महिलाओं को लेकर ये अपनी राजनीति कर रहे हैं। महिलाएं आपकी राजनीति का शिकार नहीं है। आपकी राजनीति आप अपनी जगह पे रखिए। महिलाओं की सुरक्षा, उनकी रिस्पेक्ट, उनकी इज्जत करना, ये लीडर्स जो होते हैं, जो लीड करते हैं समाज को, ये उनका कर्तव्य है। हम महिलाएं जब अपना आदर, रिस्पेक्ट रखकर अपने क्षेत्रों में जाके काम करती हैं और जब ऐसी महिलाओं के साथ कुछ होता है तो सबसे पहला टीका हम जैसी महिलाओं पे भी होती है कि हम पार्लियामेंट में बैठ के क्या कर रहे हैं। तो मैं सिर्फ इतनी विनती करूंगी, कोई भी सरकार हो, कोई भी सरकार अपने पावर में हो, पावर लोगों को सुरक्षा देने के लिए होती है। मैं डिमांड करूंगी, मांग करूंगी कि हमारी महिलाओं को वो दुर्व्यवहार करने वाले जितने भी लोग हैं उनको इतनी कड़ा शिक्षा देनी चाहिए कि दो पूरे देश में एक सेट होना चाहिए सैंपल कि भाई कोई भी ऐसा व्यवहार हमारी महिलाओं के साथ करेगा, कितनी भी कोई प्रॉब्लम्स हो, उनको इस देश में बख्शा नहीं जाएगा। उस तरीके की मांग हम सभी महिलाएं करेंगी। एज ए फीमेल और एज ए भारतीय नागरिक होने के नाते ये चीज़ें होनी बहुत ज़रूरी हैं। हम सबको एक होना चाहिए महिलाओं की सुरक्षा के लिए, ना कि राजनीति के लिए। जब मैं महिला करके बोलती हूँ तो मेरा काम है महिलाओं को सेफ रखना, उनकी इज्जत रखना, उनकी रिस्पेक्ट रखना, ना कि उनकी इज्जत को भरे पूरी सभा में उछालना। राजनीति आपके पक्ष की होगी, पर मेरे लिए मेरी महिलाओं की इज्जत, वही मेरा धर्म मुझे सिखाता है कि जब भी कोई ऐसी इंसिडेंट्स होती हैं उस पर लॉ एंड ऑर्डर का इशू आता ही है। और पिछले केंद्र और राज्य सरकार को जो ब्लेम कर रहे हैं, उनके राज्य में तो मुख्यमंत्री महाराष्ट्र में 11 बजे सो के उठते थे, तो वो तो लॉ एंड ऑर्डर हमारे महाराष्ट्र में हमने 33 महीने की गवर्नमेंट में उद्धव ठाकरे जी के सरकार में हमने देखी है। तो उन्होंने लॉ एंड ऑर्डर सिखाने की अमित शाह जी को और या उनके राज्य के मुख्यमंत्री को सिखाने की ज़रूरत नहीं है। मुझे लगता है जिस तरीके से वो काम कर रहे हैं, यस, जो इंसिडेंट हो रहा है, जो इंसिडेंट हमारी महिलाओं के साथ हुआ है, वो अतिशय निंदनीय है। कोई भी सरकार हो, हम महिलाओं के लिए बोलेंगे और उनके हित में बोलना हमारा काम है। फिर बाकी कोई कितनी भी राजनीति करे, राजनीति ये मेरे लिए मेरा एजेंडा नहीं है काम का। मेरे लिए पहला जो धर्म मुझे सिखाता है महिलाओं की सुरक्षा और अपने लोगों को सेफ रखकर उस राज्य की।